हलो दोस्तों कैसी हो आप सब हमारी कहानिया देखने के लिए जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हाँ बेल आइकॉन पर क्लिक करना भूलिएगा मत वो एक खुब सूरत गाउं था सत्पाल अपनी गर्फवती हथनी को गाउं की नदी में रोज नहला कर घर ले जाया करता था हथनी भी सत्पाल से बहुत प्यार करती थी सत्पाल अपनी रोजी रोटी कमाने के लिए सबजी बेचता था सबजी ताइसा ताइसा सबजी सबजी देलो सबजी युगाउं में गली-गली घूम कर सबजी बेचता था हथनी भी सबजीयों का ठेला ढोने के लिए उसकी मदद करती एक दिन सत्पाल जब हतनी को खाना खिलाने जाता है तब देखता है वो बड़ी कमजोर लग रही है क्या हुआ आज बड़ी कमजोर दिखाई दे रही हो खाना भी नहीं खा रही हो क्या बात है देखो तुम ऐसे करोगी तो तुम्हारे बच्चे को सही पोशन कैसे मिलेगा पर हथनी खाना नहीं खाती तुम्हें एक बार डॉक्टर को दिखाना होगा और सपाल उसे पशु अस्पताल ले जाता है रास्ते में एक कार तेज रफ्तार से उनकी तरफ आती है शायद ड्राइवर ने शराब पी रखी हो वो अपना संतुलन खो रहा था कार यहां वहां भटक रही थी सपाल का कार की तरफ ध्यान नहीं था वो अपने ही खयालों में चल रहा था लेकिन हथनी ने तेज रफ्तार से आने वाली कार देखी अरे सित्पाल का ध्यान नहीं है और वो आगे जाकर अपनी सून से सित्पाल को धक्का मार देती है सित्पाल बगल में जाकर गिर जाता है लेकिन अफस लोज हथनी कार से टक्रा जाती है कार चलाने वाला आदमी वही मर जाता है सित्पाल होश संभाल कर कार के पास आकर देखता है हाई राम ये तो मर गया फिर देखता है कि हथनी के पाव में भी बड़ा सा घां हो गया है वो दर्च से बेहाल रोती रहती है हे भगवान मेरा बहुत गहरी चोट आई है दर्च मुझसे सहा नहीं जा रहा हां उठकर खड़ा होना भी मुश्किल है मेरे लिए उसे देख सत्पाल परिशान हो जाता है हे भगवान ये क्या हो गया और हथनी को जैसे तैसे अस्पता ले जाता है डॉक्टर हथनी की हालत देख उसे सहलात है सत्पाल चिंदित होकर डॉक्टर से पूछता है डॉक्टर साब हथनी ठीक तो है ना गर्वती है वो हाँ हाँ चिंता मत करो मा और बच्चा दोनों स्वस्थ है पर हथनी का पैर काटना होगा क्या पैर काटना होगा फिर तो वह चल फिर नहीं पाएगी दूसरा कोई इन्फेक्शन बढ़ जाएगा और इसमें हथनी की जान भी जा सकती है ठीक है डॉक्टर साब आप जैसा ठीक समझे डॉक्टर हथनी का पैर काट देती है कुछ दिन अस्पिताल में गुजारने के बाद सत्पाल उसे घर ले आता है मुझे माफ कर दो दोस्ट उस दिन मेरा ध्यान नहीं था अगर मैं सचेत रहता तो वो हाथसा नहीं होता तुम्हारे साथ मुझे बचाने के लिए तुमने अपनी जान की भी परवा नहीं की हथनी उसका दुख देखकर अरे तुम दुखे मत हो मुझे कुछ नहीं हुआ है और मेरा बच्चा भी स्वस्थ है यही मेरी लिए सबसे बड़ी खुशे की बात है मैं चल नहीं पाऊंगी बस इतना ही ना कोई बात नहीं सत्पाल उसी के बारे में सोचता रहता है वो दूसरे दिन अस्पताल जाकर डॉक्टर से पूछता है डॉक्टर साब क्या मेरी हथनी को पैर लगाया जा सकता है कोई रास्ता हो तो बताईए नहीं, ऐसा कोई रास्ता नहीं है क्यों डॉक्टर, इंसानों के तो हाथ पैर कटनी पर कृत्रिम हाथ पैर लगते हैं न वैसा कुछ हो सके तो सटपाल, हथनी को वैसा पैर लगाया जा सकता है लेकिन उसमें बहुत सारी पैसे खर्च होंगे डॉक्टर साथ, आप पैसे के चिंदा मत कीजिए महरबानी करके कृत्रिम पैर लगाने की कोशिश कीजिए मेरी हथनी चल फिर पाएगी मेरे साथ सबजी बेचने आएगी तब ही मेरे मन को शांती मिलेगी सटपाल रोनी लगता है सटपाल, हथनी के प्रती तुम्हारा प्यार देख कर बड़ी खोशी हुई ठीक है, मैं मेरी तरफ से हल कोशिश करूँगी तुम पैसों की व्यवस्था करो बहुत शुक्रिया मैं पैसों का बंदोबस्थ होते ही आपको बता दूँगा सटपाल घर आकर हथनी से कहता है सुनो, मैं अभी डॉक्तर से बात करके आया हूँ तुम्हें कृत्रियम पैर लगाएंगे फिर तुम चल फिर सकोगी हथनी रोते-रोते अगर ये सच होगा तो मेरे जैसी भाग्ये शाली और कोई नहीं तुम मेरा कितना खयाल रखते हो तुम यही रहना अपना खयाल रखना मैं जरा काम से बाहर जा रहा हूँ सटपाल उसका दोस्त बजरंगी के पास जाकर सुनो दोस्त, मुझे पैसों की जरूरत है क्यों दोस्त, ऐसे क्या जरूरत आ गई तब सटपाल उसे सारी कहानी बताता है उसकी बाते सुनकर बजरंगी यहां इंसान के खाने पीने का ठिकाना नहीं है और तुम उस हाथी को कृत्रिम पैर लगाने चले ऐसी क्या जरूरत है यह सब छोड़ दो बजरंगी कहता है सटपाल दुखी होकर ठीक है बजरंगी तुम मदद नहीं कर सकते हो कोई बात नहीं पर तुम्हारा इस तरह बात करना अच्छा नहीं लगा आज मैं उस हथनी के वज़े से हैं जिन्दा हूँ और सटपाल दूसरे दूस्त के पास जाता है अरे ये क्या पागलों की तरह सोच रहे हो अपने घर पर ध्यान दो कहा उस हथनी पर पैसे खच कर रहे हो सटपाल कई लोगों से मदद मांगता है पर कोई पैसे नहीं देता उज़र हथनी उसकी राह देखती है सटपाल उदास होकर घर लोटता है मुझे माफ कर दो मैं तुम्हारे लिए कुछ नहीं कर सका पैसो की व्यवस्था करने गया था पर किसी ने मदद नहीं की और दुखी हो जाता है अरे तुम क्यों उदास होते हो पैर नहीं है तो क्या हुआ मैं जिन्दा तो हूँ ना बस यही काफी है मेरे लिए तुम परिशान मत हो ना सत्पाल उस रात हथनी के पास ही बैठा रहता है तब उसे खयाल आता है अरे मैं क्यों इतना परिशान हो रहा हूँ मेरा घर बेच कर उन पैसों से मैं हथनी को कृत्रिम पैर लगाउंगा अगले दिन सत्पाल घर बेचता है गाउं के जमीदार उसे पैसे देकर घर अपनी कबजे में ले लेते हैं सत्पाल तुरंथ हथनी को लेकर अस्पताल जाता है डॉक्टर भी सत्पाल से ठीक है मैं शहर के बड़ी डॉक्टर से बात करती हूँ और जितनी जल्दी हो सके हथनी को हम कृत्रिम पैर लगाएंगे कुछ दिन बार शहर के डॉक्टर हथनी को कृत्रिम पैर लगा देते हैं सत्पाल से कहते है हमने पूरी कोशिश के साथ उसे कृत्रिम पैर लगा दिया है अब उसका खयाल रखना आप की जब्मिदारी है उसे अच्छा आहार दीजिए चलने जैसी हल की कसरत कराईए फिर आगे इश्वर की कृपा सत्पाल उन्हें धन्यवाद देता है डॉक्टर ने क्या कहा याद रहेगा न सत्पाल तुम्हें इसका खयाल रखना होगा और वो वहाँ से चली जाती है सत्पाल हथनी को लेकर घर आ जाता है उसे अच्छा खाना खिलाता है पर चलते वक्त हथनी को पैर में दर्ध होता है आह, आह, मुझे पैर में दर्ध हो रहा है तकलीफ हो रही है और वो रोने लगती है अरे थोड़ी कोशिश करो धीरे धीरे फिर दर्द नहीं होगा हथनी भी सत्पाल की बात मान कर कोशिश जारी रखती है धीरे धीरे उसे आदत हो जाती है वो चलने लगती है सत्पाल फिर से अपना सब्जी का व्यापार शुरू कर देता है गावाली हथनी का कृत्रिम पैर देख सत्पाल भी अजीब है अपना घर बेचकर इस हथनी को उसने कृत्रिम पैर लगवाया और अब जुग्गी जोपडी में रह रहा है कुछ लोग उसे सरहाती तो कुछ लोग सत्पाल क्या इसने पूछा था कि मुझे पैर लगवाओ तुम्हारी मती मारी गई थी जो तुमने घर बेचकर इसको कृत्रिम पैर लगवाया सत्पाल उनसे कहता कोई कुछ भी कहले मैं परवाह नहीं करूँगा मैं मरनी के बाद कोई शायद मुझे याद भी न करता लेकिन आज मैं आपके सामने खड़ा हूँ सिर्फ इस हथनी की बदोलत उसने मेरी जान बचाई उसका एहसान तो मैं नहीं चुका सकता बस उसकी ये छोटी सी मदद की है मैंने सत्पाल की बाते सुनकर हथनी खुश हो जाती है मन ही मन सोचती है दोस्त कितने अच्छे हो तुम तुम्हारे जैसा दोस्त मुझे मिला ये मेरा सौभाग ये है हे भगवान अगले जनम में मुझे सत्पाल की बेटी ही बनाना